तो हेलो गाइस, I hope आप सब अच्छे होंगे और आपकी ट्रेडिंग की जर्नी बहुत अच्छी चलती होगी। काफी सारे मुझे कमेंट्स आते कि सर Stop Loss Kaise Lagaye और Stop Loss के बाद टारगेट कैसे लें, ये सारी चीजें मैं एक एक करके आपको सिखाने वाला हूँ। देखो अभी फिलहाल जो भी हो मैं आपको सिर्फ यहाँ पर स्क्रीन पे बताने वाला हूँ कि कॉल कैसे बाय करें या फिर पुट कैसे बाय करें, ठीक है। हम ऑप्शन बायर है, मैं ऑप्शन बाइंग के हिसाब से आपको समझाता हूँ। देखो यहाँ पर ना एक निफ्टी होता है और बैंक निफ्टी होता है, आपको डिस्प्ले के स्क्रीन में साइड में दिख जाएगा। पहले मैं ये छोटा कर लेता हूँ, स्क्रीन पे साइड में आपको दिख जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे लग रहा है ना कि मार्केट ऊपर के तरफ जा सकता है, ठीक है। तो ये बैंक निफ्टी में मैं आऊंगा, ठीक है। बैंक निफ्टी कॉल साइड में मैं आया, ये बाईस रुपए दिख रहा है, यहाँ पर बाय में जाऊंगा। समझो मुझे दो लॉट बाय करना, तीन लॉट बाय करना, यहाँ लिखूंगा मार्केट प्राइस किया तो मार्केट का जो भी प्राइस चलता होगा ना एट अ टाइम, वो प्राइस पे वो एग्जैक्टली बाय हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं बाय करके दिखाता हूँ, प्लेस ऑर्डर, ठीक है। ये कंफर्म बाय हो गया। अब ये यहाँ पे मेरा जो भी चल रहा है प्रॉफिट लॉस जो भी चल रहा है, अब इसमें मैं एसएल लगाना रहेगा तो क्या करूंगा, देखो यहाँ पर मैं जो स्क्रीन पे मेरे पोजीशन में चल रहा है ना वहां पे मैं फिर से क्लिक करूंगा, ठीक है। ये क्लिक किया और नीचे देखो राइट साइड में आपको Stop Loss दिख रहा है, वो Stop Loss पे टच करूंगा। अब समझो मेरा इसका टारगेट है कि मैं इसको पच्चीस रुपए पे बेचूं, जो जितना भी बेचूं, तो वो यहाँ पर नहीं लगेगा, ये प्रॉपर यहाँ पर जो लगेगा वो Stop Loss लगेगा, ठीक है। ये यहाँ पर मैं समझो लिमिट कर देता हूं कि मेरे को बीस रुपए तकरीबन एक इजीली Stop Loss चाहिए मुझे, तो ये बीस रुपए पे आते ही एग्जिट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। ये क्या हुआ, यहाँ पर बीस रुपया लग गया Stop Loss में। अब इसको बेचना चाहो तो ये नहीं बिकेगा, देखना। अब इसको मुझे एग्जिट करना है तो ये एग्जिट होगा क्या, देखो ये मैं मार्केट प्राइस पे किया, एग्जिट किया, लेकिन ये एग्जिट नहीं हुआ। ये काफी लोगों के साथ दिक्कत आता है, ये मुझे चीज पता है। अब समझो इसको बेचना है मुझे, अगर बेचना है तो इसको डायरेक्ट कैंसिल कर दो, यहाँ से जो भी चीज होगा वो हट जाएगा और फिर से पोजीशंस में आना और पोजीशंस में आके यहाँ पर एग्जिट की तरफ आप क्लिक करोगे, यहाँ पर एग्जिट के लिए यहाँ पे क्लिक करोगे, देखो पोजी ऑर्डर ओपन ऑर्डर में मेरे कुछ भी नहीं है। फिर से ये चीज मैं पोजीशन में खड़ा हूंगा, पोजीशन में खड़ा होने के बाद यहाँ पर सोलह रुपए चल रहा है, मुझे इसको एग्जिट मारना है, ठीक है। अब इसको क्या करूंगा, एक तो मैं मेरे हिसाब से जितने रुपए पे एग्जिट मारना है, बीस तो बीस तो बीस लिख के मैं एग्जिट मार सकता हूँ, या फिर मार्केट का जो भी प्राइस चल रहा है वहां पर मैं एग्जिट मारूंगा, ठीक है। तो इसको मैं समझो बीस एग्जिट मारना है मुझे, तो यहाँ पर बीस रुपया लिख दिया और ये बीस रुपए पे एग्जिट मेरा जैसे मार्केट आएगा वहां पर मेरा वो चीज एग्जिट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये चीज समझ गया कि एसएल कैसे लगाया जाता है। और उसके बाद अगर समझो ये एसएल को मुझे Trail करना है, जैसे ये एसएल पहुंच गया था, मैं इसको बुक करना चाहिए था मुझे तीस रुपए पे, तो अब मैं क्या करूंगा, फिर से ये पोजीशन जो है ना, ये पोजीशंस में आऊंगा, ओपन ऑर्डर में आऊंगा, बाजू में ओपन ऑर्डर में आने के बाद यहाँ पर एडिट में आऊंगा। अब ये एडिट सेक्शन में आऊंगा, ये बीस रुपया बिक गया, लेकिन यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर मैं जाऊंगा इजीली यहाँ पर मैं दो लॉट बाय कर लूंगा, जो भी प्राइस चलता रहेगा वो दो, दो, आ, मेरे को दो लॉट बाय हो जाएगा पुट साइड में। अब पुट साइड में समझो यहाँ पर जो पहले सिखा रहा था वो क्लियर कर देता हूँ, नेक्स्ट टाइम बाकी चीजें सिखाऊँगा, ठीक है। यहाँ पर अब समझो दो रुपए तीस, दो रुपए पंद्रह पैसे में बाय हो गया। अब इसको मुझे क्या करना है, समझो इसको मुझे पहले Stop Loss लगा देता हूँ। समझो मैं Stop Loss लगा दिया यहाँ पर एक एक रुपए का, इसको प्लेस कर दिया मैं। अब ये जो एक रुपया है ना, अब मुझे इसको हाई पे जाके बेचना है। समझो ये दो रुपया सत्तर पैसा चलेगा, मुझे तीन रुपए पे बेचना है इसको, ठीक है। अब समझो ये दो रुपया तीन रुपए पे बेचना है मुझे, तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर तीन लिखूँगा, यहाँ पर नीचे तीन लिखूँगा। जैसे ये तीन रुपए टच हो गया तो यहाँ पर मैं कंफर्म कर दूँगा। अब देखो ये तीन रुपए जैसे टकराया वहाँ पे वो ऑटोमेटिक बाय हो गया, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ, ऑटोमेटिक जैसे तीन रुपया था वो एसएल में तीन रुपया मेरा हिट हो गया और मेरे को वो प्रॉफिट मिल गया। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आओ कैसे एंट्री लिया जाता है, कैसे एग्जिट लिया जाता है और कैसे Stop Loss लगाया जाता है और Stop Loss को टारगेट में कैसे कन्वर्ट करके एग्जिट मारा जाता है। तो ये एक चीज समझ गया। अब दूसरी चीज समझना, मार्केट में अगर हमको एसएल Trail करना है तो एसएल Trail किसे कहते हैं वो समझा देता हूं। यहाँ पर बहुत सिंपल वे में आपको Angel one का जो डैशबोर्ड है उसके साथ समझा रहा हूं मैं। अगर समझो यहाँ पर आ, मुझे लग रहा है कि अब मार्केट आ, नीचे आ सकता है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं फिर से पुट बाय करूँगा। पुट कौन सा बाय करूँगा, पहले वॉच लिस्ट में जाऊँगा, बैंक निफ्टी में जाऊँगा, पुट साइड में जाऊँगा और दो रुपए सत्तर पैसा चल रहा है, ठीक है। अब दो रुपए सत्तर पैसे को मुझे बाय करना है। यहाँ पर समझो मैं खरीद लिया, दो लॉट फिर से खरीद लिया, ठीक है। अब दो लॉट खरीद लिया, मुझे पुट बाय करना है। अब पुट यहाँ पर बाय करूँगा और पुट बाय करते समय क्या दूं, क्या ध्यान दूँगा कि एक आ, समझो मार्केट प्राइस है, लिमिट प्राइस है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं मार्केट प्राइस पे करके इसे मैं खरीद लिया, ये दो लॉट फिर से मेरा बाय हो गया। अब ये दो लॉट बाय हो गया, अब मुझे इसे बेचना है, तो अब बेचू कैसे वो चीज समझना। देखो पहले तो एसएल लगा दो, कभी भी एंट्री लेते ही एसएल लगा दो। एक रुपए का मैंने यहाँ पर मेरा एसएल प्लेस कर दिया। अब इसको Trail कैसा किया जाता है, अब समझो मेरा एक रुपया था, ठीक है। अब इसको Trail करते समय मैं क्या करूँगा, 1.50 करूँगा, 1.50 कर लिया। अब ये मेरा एसएल Trail हो गया, एक दशमलव पचास पे पहुँच गया। अब इसको और Trail करना है मुझे, और ऊपर तक लेके जाना है, तो अब इसको क्या करूँगा, एडिट ऑर्डर में आऊँगा, एग्जैक्टली एडिट ऑर्डर में आऊँगा, दो रुपए पे अब आ जाऊँगा मैं। अब इसको दो रुपया लिख दूँगा मैं। अब यहाँ पर मेरा क्या हो गया, दो रुपया हो गया। अब इसको मुझे और ऊपर जाके बेचना है, तो ये फिर से एडिट सेक्शन में आऊँगा। अब मैं क्या लिखूँगा यहाँ पर, दो रुपए जैसे बीस पैसे, देखो यहाँ पर हिट हो गया, क्योंकि दो रुपए ऑलरेडी चल रहा था, उसके से यहाँ पर दो रुपए मेरे हिट हो गए। तो बहुत सिंपल है मार्केट में जो Angel one ऐप है उसको यूज करना बहुत सिंपल है। आई होप आपको समझा होगा कि कैसे इसमें ऑर्डर लिया जाता है, ऑर्डर लगाया जाता है और कितने लोग पैनिक सिचुएशन में क्या करते हैं, ओपन ओपन ऑर्डर जो ये सेक्शन है ना उसमें रह जाता है और वो यहाँ से एग्जिट मारते हैं, लेकिन एग्जिट नहीं हो पाता है। इसका कारण ही यही है कि लोग इसके लिए एग्जिट नहीं कर पाते, लेकिन सही वे में किया जाए ना तो ओपन ऑर्डर में आने का और ओपन ऑर्डर में आने के बाद वो चीज कैंसिल करने का और उसके बाद फिर पोजीशन में जाके वहाँ से एंट्री एग्जिट करने का, वरना दिक्कत हो जाएगा। बहुत टाइम केसेस में दिक्कत हुआ है लोगों के साथ। तो आई होप आपको ये वीडियो समझा, अगर नहीं समझा तो रिवाइंड करना, फिर से देखना, आपको समझ जाएगा। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much guys.